Hello friends, welcome to e learning classes. Friends, आज है 9 अक्टूबर 2020 और 9 अक्टूबर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, सारे क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम से मिलेगी। टेलीग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे जिससे कि सारी लेटेस्ट वीडियोज़ आपको मिलती रहें। चलो शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में जीनोम एडिटिंग एडिटिंग की एक पद्धति विकसित करने के लिए किसे रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा की गई है? तो देखोगे अभी जीनोम एडिटिंग की एक पद्धति विकसित की है जिसके लिए रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला है। और ये नोबेल पुरस्कार जो मिला है दो लोगों को मिला है। कितने लोगों को मिला है? दो लोगों को मिला है। और ये दो लोग कौन-कौन हैं? ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी दोनों ही सही होंगे इसमें। ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। एमेनुअल शारपेंतिये और जेनिफर डाउडना, ये दो लोग हैं। एन एमेनुअल शारपेंतिये और जेनिफर डाउडना, इन दोनों को रसायन के क्षेत्र में जीनोम एडिटिंग पद्धति विकसित करने के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये दोनों की दोनों महिलाएं हैं, दोनों की दोनों महिलाएं हैं। और ये महिला देखोगे इनको मिला है दोनों को नोबेल पुरस्कार। ये फ्रांस की हैं और ये हैं अमेरिका की। कहाँ की हैं? ये अमेरिका की हैं, ये हैं फ्रांस की। ये जो फ्रांस की हैं इनका नाम है एमेनुअल शारपेंतिये और जो अमेरिका की हैं उनका नाम है जेनिफर डाउडना। इन दोनों को मिला है जीनोम को एडिट करने की विधि खोजने के लिए केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार 2020 का दिया गया है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है जितने भी नोबेल पुरस्कार मैं करा रहा हूँ। इससे पहले मैं दो करा चुका हूँ आपके लिए। एक आपके लिए मैंने कराया है फिजिक्स में और एक कराया है आपको मैंने आपको बायोलॉजी में। तो दो में मिल चुके हैं, सॉरी चिकित्सा वाले क्षेत्र में कराया, एक मेडिसिन वाले में। तो दो मैं पहले करा चुका हूँ, आज तीसरा गया है। एक एक करके सारे नोबेल पुरस्कार मैं करा दूंगा आपके लिए। क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में बयालीसवीं जीएसटी काउंसिल में सरकार ने सभी राज्यों को लगभग कितने करोड़ रुपए का मुआवजा आवंटित किया है? क्वेश्चन नंबर दो और क्वेश्चन नंबर दो का आंसर है बी, बीस हजार करोड़। अभी देखो बयालीसवीं जीएसटी काउंसिल हुई थी और इस काउंसिल में सरकार ने जितने भी राज्य हैं सबको मिलाकर कितना रुपया देगी? बीस हजार करोड़ रुपया देगी। इस जीएसटी काउंसिल की जो अध्यक्षता की थी वो की थी अभी प्रेजेंट की वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण, उनके द्वारा की गई थी। जैसे कि देखोगे इसमें लिखा हुआ है जीएसटी काउंसिल की बयालीसवीं बैठक पाँच करोड़ से कम टर्नओवर वाले राज्यों को मंथली रिटर्न में राहत, राज्यों को आज रात ही जारी होगा बीस हज़ार करोड़ का कंजप्शन कंपनसेशन सेंस। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जीएसटी, देखो क्वेश्चन क्या आ सकता है, एक तो जीएसटी के तहत कितने रुपए राज्यों को जारी हुआ है, दूसरा क्वेश्चन है जीएसटी की ये कौन सी बैठक हुई थी, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और तीसरा क्वेश्चन है इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी। तो तीन क्वेश्चन इसमें से बनेंगे, तीनों को याद रखना है आपको। क्वेश्चन नंबर देखोगे नेक्स्ट है, आठ अक्टूबर को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, very very most important question है, ये भी क्वेश्चन पेपर में काफ़ी बार आ चुका है। आठ अक्टूबर को पूरे भारत के अंदर मनाया जाता है भारतीय वायुसेना दिवस। कौन सा मनाया जाता है? भारतीय वायुसेना दिवस आठ अक्टूबर को भारत में मनाया जाता है। देखो इस बार जो भारतीय वायुसेना दिवस मनाया गया है ये इसकी अट्ठासीवीं वर्षगांठ थी, ये भी आपको याद रखना है, एट्टी एटवीं वर्षगांठ थी। और ये मनाया कहाँ पर गया है? ये गाजियाबाद के हिंडन बेस पर मनाया गया है। किस पर? गाजियाबाद जो हिंडन बेस है एयरफोर्स का, उस पर ये मनाया गया है। तो एक बात ये याद रखना। देखो भारतीय वायुसेना के इस टाइम पर जो चीफ हैं उनका नाम है राकेश कुमार सिंह भदौरिया। क्या नाम है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया उनका नाम है। तो इतनी बात आपको याद रखनी है भारतीय वायुसेना से कि इसका दिवस की डेट क्या है, कौन सा वहाँ था, अठासीवां था, कहाँ मनाया गया, गाजियाबाद एयरबेस पर। देखो ये, जैसे कि यहाँ पर मैंने पूरी पिक्चर लगाई हुई है एयरफोर्स के बारे में, तो इससे रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है आपको ज़रूर याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर चार, हाल ही में कैबिनेट ने जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और किस देश के नेशनल बारकोड ऑफ लाइफ के बीच हुए समझौतों को मंजूरी दे दी है? तो देखो अभी कैबिनेट ने जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और नेशनल बारकोड ऑफ लाइफ के बीच जो समझौता हुआ है उसको मंजूरी दी है। तो ये किस किस देश के बीच हुआ है दोस्तों? आंसर हुआ इसका सी, भारत और कनाडा के बीच। किसके बीच हुआ है? भारत और कनाडा के बीच हुआ है। अब देखो कनाडा के बीच हुआ है तो कनाडा की राजधानी क्या होती है? ओटावा। क्या है? ओटावा यहाँ की राजधानी है। करेंसी क्या है यहाँ की? डॉलर, कनेडियन डॉलर यहाँ की करेंसी है। दूसरी बात ये याद रखना कि कनाडा जो कंट्री है ये उत्तरी अमेरिका की कंट्री है और ये दूसरी लार्जेस्ट क्षेत्रफल में बड़ी कंट्री है। अगर अकॉर्डिंग टू एरिया के देखो तो सबसे ज़्यादा एरिया रशिया का है और रशिया के बाद दूसरे नंबर पे कौन सा आता है वर्ल्ड में? कनाडा आता है। तो इतनी बात कनाडा से आपको याद रखनी है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, कैबिनेट ने जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और कनाडा के एक not for profit corporation international barcode of life के बीच समझौते को मंजूरी प्रदान की है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्वेश्चन याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर देखोगे, सॉरी।
क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पाँच में देखोगे, हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश के बीच साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में हुए सहयोग समझौते को मंजूरी दे दी है? क्वेश्चन नंबर पाँच, ये भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो देखो, ये केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के बीच अभी साइबर सुरक्षा के बीच जो समझौता हुआ है उसे मंजूरी दी है? तो आंसर होगा इसका डी, जापान। भारत और जापान के बीच जो साइबर सुरक्षा में समझौता हुआ है उसे केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूरी दे दी है। देखो जापान की बात है यहाँ पर, तो जापान की राजधानी क्या है दोस्तों? टोक्यो है। जापान की करेंसी क्या है? येन है। और जापान के इस टाइम पर राष्ट्रपति कौन है? Yoshihide Suga. Yoshihide Suga ये किसकी जगह पर बने थे? शिंजो आबे की जगह पर ये प्रधानमंत्री सॉरी राष्ट्रपति बने थे। तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसकी डिटेल्स आपको याद रखनी है जापान के बारे में। देखो यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है, भारत और जापान के बीच साइबर सुरक्षा के क्षेत्र में हुआ समझौता, केंद्रीय भारतीय केंद्रीय भारत ने मंजूरी दी, तो सेंट्रल ने इसको मंजूरी दे दी है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर छह है, हाल ही में किस देश ने supersonic missile assisted release of torpedo का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? तो देखो ये क्वेश्चन नंबर छह है और यहाँ पर जो सुपरसोनिक मिसाइल है इसका नाम जो लिखा हुआ है असिस्टेड रिलीज ऑफ टॉर्पीडो, इसको शॉर्ट में स्मार्ट बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? स्मार्ट बोल देते हैं। स्मार्ट इसको supersonic missile assisted release of torpedo. देखो इसकी फुल फॉर्म क्या है, supersonic missile assisted release of torpedo, इसको स्मार्ट इसको शॉर्ट में बोल दिया जाता है। इसका आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर छह का? आ, देखोगे भारत और किस देश के बीच supersonic missile assisted of release torpedo का उद्घाटन हो, तो इसका आंसर होगा दोस्तों ए, जापान। क्या है इसका आंसर? सॉरी कहाँ पर एक सेकेंड, तो क्वेश्चन नंबर छह में जो ऑप्शंस हैं ये सबके सब ऑप्शन गलत हैं। क्वेश्चन नंबर छह के जो ऑप्शन हैं ये सब ऑप्शन गलत है। मैं इसका आंसर आपको बता देता हूँ। ये एक्चुअल में ये पूछा है ये हुआ कहाँ पर है, तो इसमें ऑप्शन गलत आ गए हैं। तो ये हुआ है दोस्तों ओडिशा में। कहाँ पर हुआ है? ओडिशा में हुआ है। इसका आंसर आप डायरेक्ट याद रखोगे, ओडिशा में हुआ है supersonic missile assisted release of torpedo का सफलतापूर्वक परीक्षण हुआ है। अब देखो उड़ीसा में भी ये जो हुआ है ये कहाँ पर हुआ है? व्हीलर द्वीप पर हुआ है। कहाँ पर हुआ है? व्हीलर द्वीप पर हुआ है। देखो ये क्वेश्चन पूछ लेता है आपसे कि बताइए व्हीलर द्वीप कहाँ पर है, तो उड़ी देखो ये उड़ीसा के व्हीलर द्वीप पर हुआ है, तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए क्वेश्चन नंबर छह। अब देखो उड़ीसा की बात है तो उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर है। उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक हैं। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल हैं। देखोगे जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, भारत ने anti submarine supersonic missile smart का किया सफल परीक्षण, वॉरशिप पर होगी तैनाती। तो स्मार्ट इसको शॉर्ट में बोला जाता है, तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, याद रखोगे इस क्वेश्चन का आंसर।
क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में वर्ल्ड हैबिटेट डे कब मनाया गया है? क्वेश्चन नंबर सात, वर्ल्ड हैबिटेट डे मनाया गया है पाँच अक्टूबर को। कब मनाया गया है? पाँच अक्टूबर। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर क्या है? ए है, पाँच अक्टूबर को वर्ल्ड हैबिटेट मनाया गया है। जैसे कि देखो लिखा हुआ है वर्ल्ड हैबिटेट डे 2020 विश्व आवास दिवस पर जुड़े रोचक तथ्य। और इसकी थी देखो काफी इंपॉर्टेंट है, बस इतना याद रखना है, ये मनाया कब गया है वर्ल्ड हैबिटेट डे, ये पाँच अक्टूबर को मनाया गया है वर्ल्ड हैबिटेट डे। देखो सबसे पहले ये कब मनाया गया था? 1985 में। मनाया किसके द्वारा जाता है? यूएन के द्वारा इसको मनाया जाता है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ है, हाल ही में किस देश के पूर्व क्रिकेटर नजीब तारकई का सड़क दुर्घटना में निधन हो गया है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो देखो ये पूर्व क्रिकेटर थे, कहाँ के थे ये पूछा गया है, तो आंसर होगा इसका डी, अफगानिस्तान के थे। कहाँ के थे? अफगानिस्तान के थे और इनका सड़क दुर्घटना में निधन हो गया है। तो याद रखना है अफगानिस्तान की राजधानी क्या है दोस्तों? काबुल यहाँ की राजधानी है। क्या है? काबुल यहाँ की राजधानी है। अफगानी रुपया यहाँ की करेंसी है, अफगानी रुपया यहाँ की करेंसी है और हामिद करजई यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। तो इतनी बात याद रखोगे अफगानिस्तान के बारे में। और यहाँ पर लिखा हुआ है अफगानिस्तान के युवा बल्लेबाज नजीब तारकई की सड़क दुर्घटना में हुई मौत के बाद सदमे में सभी खिलाड़ी। ठीक है, तो याद रखोगे ये हामिद करजई, सॉरी ये नजीब तारका ताराकई थे जिनकी डेथ हुई है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर नौ है, हाल ही में सिटवे बंदरगाह के परिचालन के लिए किस देश के साथ सहमति व्यक्त की गई है? क्वेश्चन नंबर नौ, और ये सिटवे बंदरगाह के लिए किस देश के साथ सहमति की गई है? आंसर होगा इसका म्यांमार। किसके साथ? म्यांमार के साथ की गई है। बात म्यांमार की है दोस्तों, तो म्यांमार की राजधानी क्या है? नेपियाडो। ये काफी इंपॉर्टेंट रहती है, नेपियाडो। और यहाँ की करेंसी क्या होती है? कयात यहाँ की करेंसी होती है। ये दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों ही पेपर में कई बार आ चुकी हैं। देखोगे जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, भारत म्यांमार के बीच सितवे बंदरगाह के परिसंचालन संचालन पर बनी सहमति, मजबूत होंगे रिश्ते। तो देखो आंग सान सू की यहाँ की कौन है? पीएम है, तो ये भी इसमें याद रख सकते हो आप। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में किस राज्य की मशहूर मिर्च डले खुरसीनी को जीआई टैग मिला है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर नहीं का कोई वो नहीं है। तो देखो डले खुरसीनी ये काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, इसको याद रखना। इसको जीआई टैग मिला है, जियोग्राफिकल इंडेक्स इसको बोला जाता है। आंसर होगा सिक्किम। कहाँ की है? सिक्किम की मिर्च है डले खुरसीनी, इसको जीआई टैग दिया गया है। ये दुनिया की सबसे ज्यादा तीखी मिर्च है, ये दुनिया की सबसे ज्यादा तीखी मिर्च है और इसका रेट है चार सौ अस्सी रुपये किलो।
कितना है? चार सौ अस्सी रुपये किलो की ये मिर्च है। सिक्किम की है ये मिर्च। और सिक्किम की बात कर रहे हैं यहाँ पर तो सिक्किम के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है प्रेम सिंह तमांग। क्या नाम है? प्रेम सिंह तमांग यहाँ के सीएम का नाम है। गवर्नर कौन है दोस्तों यहाँ पर? गंगा प्रसाद। कौन है? गंगा प्रसाद यहाँ पर गवर्नर हैं। गंगटोक यहाँ की कैपिटल है। बाकी जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, सिक्किम की मशहूर मिर्च डलेस खुरसिनी को मिला जीआई टैग। तो ये देख पा रहे हो, ये वाली मिर्च है, ठीक है, ये वाली मिर्च है, ये दुनिया की सबसे तीखी है, तो इसी को जीआई टैग मिला है और ये सिक्किम की मिर्च है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस खाद्यान्न को, खाद्यान्न की फसल के लिए लगभग चालीस हजार किसानों को एक हजार करोड़ का भुगतान किया है? तो देखोगे काफी इंपॉर्टेंट है। तो अभी देखोगे केंद्र सरकार ने चालीस हजार किसानों को एक हजार करोड़ का भुगतान किस फसल के लिए किया है? आंसर होगा इसका ए, चावल की फसल के लिए। किसके लिए किया है? चावल की फसल के लिए केंद्र सरकार ने किया है। ऑप्शन नंबर ए है इसका। जैसे कि इसमें लिखा हुआ है, चालू सीजन में सरकार पांच करोड़ टन चावल खरीदेगी, पिछले सीजन के मुकाबले लगभग बीस फीसद अधिक होगी खरीद। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, किसानों के लिए भी इसने पैसा दिया है और कितना पैसा दिया है वो मैंने आपको बता दिया है। क्वेश्चन नंबर देखोगे नेक्स्ट है बारहवां क्वेश्चन। हाल ही में बापू द अनफॉरगेटेबल नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? ये भी काफी इंपॉर्टेंट रहेगा कि the Bapu, Bapu the unforgettable इस पुस्तक का विमोचन किया है मनीष सिसोदिया ने। किसने किया है? मनीष सिसोदिया ने इसका विमोचन किया है। ये महात्मा गांधी की जयंती पर एक सौ एकवीं, एक सौ इक्यावनवीं जयंती पर इसका विमोचन किया गया है। तो काफी याद रखना। देखो इसमें यह भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि महात्मा गांधी की कौन सी भी जयंती थी, वन फिफ्टी वनवीं जयंती भी थी, ठीक है। इसमें देखो जैसे लिखा हुआ है, दिल्ली के डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने the Bapu, Bapu the unforgettable book का विमोचन किया। तो काफी इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन का भी आपको आंसर याद रखना है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह है, हाल ही में ए ए आई का हंड्रेड परसेंट सौर ऊर्जा से चलने वाला पहला, अ, चलने वाला हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? तो देखो ए ए आई का हंड्रेड परसेंट सौर ऊर्जा से चलने वाला हवाई अड्डा कौन सा बना है? आंसर होगा इसका पुदुचेरी हवाई अड्डा। रिसेंटली बना है पुदुचेरी हवाई अड्डा। किसका बना है? ए ए आई का बना है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? Airport, airport authority of India. क्या है इसकी full form? Airport authority of India इसकी फुल फॉर्म है। इसकी स्थापना 1995 में हुई थी और अरविंद सिंह इसके चेयरमैन हैं। कौन? अरविंद सिंह इसके चेयरमैन हैं। तो इतनी बात याद रखोगे इससे। आ, जैसे कि देखोगे क्वेश्चन नंबर चौदह है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने डिजिटल रूप से ग्राम दर्शन का शुभारंभ किया है? तो देखो ये डिजिटल रूप से ग्राम दर्शन का शुभारंभ किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किया है? तो ऑप्शन नंबर ए है इसका। क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर ए है हरियाणा। हरियाणा की राजधानी क्या है दोस्तों? चंडीगढ़ यहाँ की राजधानी है। और यहाँ के सीएम का नाम क्या है?
मनोहर लाल खट्टर है। क्या है? मनोहर लाल खट्टर है। और यहाँ के गवर्नर का नाम क्या है? सत्यदेव नारायण आर्य। क्या नाम है? सत्यदेव नारायण आर्य। जैसे कि लिखा हुआ है, छह हजार एक सौ सत्तानवे ग्राम पंचायतें हुई digital, Gram Darshan portal launch, plastic कचरे से बनेंगी सड़क। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। नीचे मनोहर लाल खट्टर जो कि हरियाणा के सीएम हैं, इन्होंने ही इसको लॉन्च किया है। तो काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, इस क्वेश्चन का आंसर जरूर याद रखना है आपको, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हाल ही में ए एस दवे का निधन हुआ है, वह किस राज्य के पूर्व हाईकोर्ट न्यायाधीश थे? तो देखोगे कौन से राज्य में ये हाईकोर्ट में न्यायाधीश रहे थे और इनका निधन हो गया है, तो ये आंसर होगा इसका बी, गुजरात। कहाँ के थे ये? गुजरात। गुजरात हाईकोर्ट के पहले न्यायाधीश रह चुके थे, इनका भी निधन हुआ है एस एस दब, ए एस दवे का। गुजरात की बात है तो गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर यहाँ की राजधानी है। यहाँ के सीएम कौन है? विजय पिन, आ, पिनरई विजयन, क्या नाम है? सॉरी, विजय रूपानी। क्या नाम है? विजय रूपानी यहाँ के सीएम का नाम है। और जबकि गवर्नर कौन है यहाँ पर? आचार्य देवव्रत। कौन है? आचार्य देवव्रत। विजय रूपानी यहाँ के सीएम है और आचार्य देवव्रत कौन है यहाँ पर? गवर्नर है। जैसे कि देखो लिखा हुआ है यहाँ पर, गुजरात उच्च न्यायालय के पूर्व कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश ए एस दवे का निधन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुख व्यक्त किया। तो काफी इंपॉर्टेंट है, ये थे ए एस दवे जिनका निधन हुआ है। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर टुडे क्वेश्चन पर। हाल ही में रेस ट्वेंटी समिट का उद्घाटन किसने किया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर करोगे सभी कमेंट बॉक्स में। Race twenty two twenty twenty summit का उद्घाटन किसने किया है? काफी बार ऐसे क्वेश्चन पेपर में आते हैं समिट को लेकर। सभी कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Tata, bye bye.